विशाखा बटनम में किया है भारत में जीत का अदिदार क्या ये है इस सीरीज में वापसी की गोहा और कौन रहे हैं आज के मुकाबले में भारत के लिए जीत के पांच ही रोज बताएंगे आपको इस वीडियो में अंत तक बने रहीएगा हमारे साथ टिकेट इन इंडिया क चैनल में आप मैं हूँ आपके साथ लक्षित भारत आज करो या मरो की स्थिती में था क्योंकि अगर आज भारत यहां से मुकाबला आता तो आप लगा लीजिए श्रिंखिला से भी हाथ होना पड़ता भारत को लेकिन विशाखा पटनम में जीत की शाखा खोली है यहां प चीत का जहां आपको बता दिया जए लक्षे दिया था भारत ने 117 रनों का अब बारी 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 बताते हैं कौन रहे हैं आज की चीत में भारत के 5 हीरोज नंबर एक तर यहां पर आती है, आज के मुकाबले के हाईस रन्स्कोरर की बारी जहां पर रहेंगे ज़रूर जिसके अंदर थी वर्षा चौकों की साथ चौके आते हैं दो चौके आते हैं रुदूराज गायकुवड आज शुरुवात से ही टच में थे दूसरे नमबर पे जो खिलाडी है वो इसी कास आती है क्योंकि इन दोनों के चलते भारत ने पहली विकेट के लिए 57 रनों की साज़दारी जोड़ी वहाँ पे नाम आता है इशान किशन का इशान का आज शांदार प्रफॉर्फॉर्मेंस आया इशान किशन ने भी अर्दश तक जड़ा जान किशन ने आज 35 गेंदों में बनाए 54 रन 5 चौके 2 चक्के उस पारी में शामिल इसी के चलते ये दो खिलारी हैं टॉप दो पे जो आज भारत की जीत के लिए हीरो बन के सामने आएंगे इन दोनों की 57 रनों की वो साज़दारी जिसने भारत को एक मजबूत शुरुवात दी हाला कि मिडल ओर्डर थोड़ा सा डगमगाया लेकिन उस डगमगाते हुए मिडल ओर्डर को अंत में आके समाला कुंगफू पांडिया यानि कि हार्दिक पांडिया ने जा हमने देखा हार्दिक पांडिया के बल्ले से पारी को फिरिश करने के लिए एक शांदार और सेंसिबल नौक आई हाला कि उस पारी में कोई छक्का नहीं था चार चौके थे हम मौजूद लेकिन पांडिया ने सिंगल डबल रनिंग बिटूइन दर विकेट्स के चलते रन काफी ज्यादा जोड़े इसके चलते आज पांडिया ने बनाए 21 गेंदों में 31 रन अंत में आके पांडिया ने वो रन जोड़े जिसके चलते भारत जरूर 189 तक पहुंच और 180 का वहाँ पे दिया लक्षे पिराती है बारी यहां से अब चौते नंबर पे कौन सा खिलाड़ी देगा जो आज रहा है भारत के लिए जीत का हीरो ये खिलाड़ी हीरो सिर्फ इस मुकाबले में नहीं बलकि IPL में भी था क्योंकि परपल क्या पुनर का यहां पे पर सकते हैं युजवेंदर चहल अपने टीम के लिए जहां आज तीन सफलताओं में बड़ी-बड़ी मच्छियों को फसाया अपने जाल में आज युजवेंदर चहल ने जिसमें ड्वेन पिटोरियस, वैंडर डशन और पिछले मुकाबले के मैन आफ दे मैच, हेंडरिश खलासन का नाम शुमार होता है यहां पे जरूर आज तीन विकेट्स हर्शल पटेल को भी मिले, लेकिन युजवेंदर चहल साथ में किफाइदी भी थे, जिन्हों ने चार ओवर्स में कीवल मातुर बीस रन जे है चहल की शांदार के इन्बाजी रहिए भारत की जीत का एक कारण उसके अंदर थी शामर्थ इंपोर्टन सफल था है लेकिन जीत का पांचमा हीरो आप भी सोच रही होंगे कौन होगा जा आमको बता दिया जाए जीत का 500 वा हीरो यहाँ पे बनके सामने आते हैं कप्तान रिशब पंथ, पहले दो मुकाबलों में कप्तानी के कुछ निर्णेओं में वहाँ पर आभाव था जिसके चलते रिशब पंथ की कप्तानी की अलोचना की जारी थी, आज पंथ का बला हाला की बोला नहीं लेकिन यह बात कर लीज जाये तो पंत का बोला है आज कप्तानी का तौर तरीका जहां पे स्मार्ट कॉल्स से डियास लेने के या ना लेने के उसके चलते पहले पंत की तारीफ भला वो पहले ओवर में उवनेशुर कुमार का डियास हो यहां फिर बॉलिंग चेंजिस की बहातवाज किय है स्पिनर्स का भैतरीन यूज जिसके चलते स्पिनर्स ने आज इने दिलवाई हैं सफनता और मुकाबला भी जीता है भारत ने तो यह थे हमारी तरफ से आज के मुकाबले के पांच हीरो इशान किश्ण, रुदुराज गायकोड, हार्दिक पांडिया, यूजवेंदर च जाएगा यहां से साउथ अफ्रीका, दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में, साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए में यूट्यूब पे, फॉलो गर लीजिए फेस्बुक पे, जानने के लिए क्रिकेट से चुड़ा हर एक लेटेस अबडेट वो भी सबसे पहले करता है को एक में से चुड़ा हमें यूट्यूण से चुड़ा हमें।